नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जी ये हो गया है आ, सुबह का ही टाइम है और ये उसी वीडियो का आगे का पार्ट है जो InduNeerajkiDuniya पे आज सुबह मैंने डाला था। और कोशिश करूँगी कि हर रोज़ वीडियो अब कंटिन्यू डालूँ, सुबह को भी बारह बजे तक और शाम को सात या आठ बजे तक वीडियो मैं रेगुलर वीडियो डाला करूँगी। अब आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूँगी मैं। तो यहाँ पे मैंने बाहर की तरफ साफ़ सफाई कर दी थी और कपड़े मैंने रात को फैला दिए थे। कुछ कुछ कपड़े फैलाए थे रात को। वैसे तो मैं साथ के साथ कपड़े उतार देती हूँ क्योंकि अब इतना तो हो जाता है, दिन इतना मतलब हो जाता है काफ़ी कि मतलब साथ के साथ ही सूख जाते हैं शाम को। लेकिन ये कपड़े थोड़े धोने में थोड़ा सा लेट हो गए थे और बच्चों की यूनिफॉर्म वगैरह थी, इसलिए मुझे कपड़े थोड़े से बाहर छोड़ने पड़े, नहीं तो मैं साथ साथ के साथ ही उतार के रख देती हूँ। चार साढ़े चार बजे तक अगर कपड़े धोती हूँ तो छः साढ़े छः बजे तक कपड़े आराम से सूख जाते हैं, सात बजे तक तो मैं उनको अंदर ही रख देती हूँ। लेकिन वो बस थोड़ा लेट धोए गए तो सूखे नहीं थे, इसलिए मैंने उनको बाहर छोड़ दिया। और आधे ही कपड़े मैंने फैलाए थे जितने तार पे आए थे, बाकी के मैंने रख दिए थे, उनको मैंने अब सुबह के टाइम डाला है। तो ये कपड़े वगैरह फैलाने के बाद अब मैं लगा दे रही हूँ पोछा। और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे और मेरा जवाब सभी के लिए सिर्फ यही है कि राधे राधे, प्यार और सम्मान देने के लिए, क्योंकि अब मेरे पास किसी के लिए भी कोई और शब्द है ही नहीं कि जिनमें मैं अपनी बात रख सकूं, क्योंकि कुछ भी हम कह ले तो हर बात का आगे से एक जवाब आ ही जाता है। तो इसीलिए बस मैं अपने आप को शांत रख रही हूँ और चीज़ों को जैसे हो रहा है होने दे रही हूँ, और बस मेरे पास राधे राधे ही है कहने के लिए और वही मैं बोल रही हूँ। तो बाकी देखिए आप लोगों की जो है, आप लोगों को जो सही लगता है वो सही होगा, मैं ये नहीं कह रही नहीं है, लेकिन मेरे पास उन बातों का तर्क या जवाब देने के लिए कुछ भी और नहीं है, तो इसीलिए मेरा जवाब बस राधे राधे है। आप लोग भी राधे राधे बोलिए और अपने जीवन में खुश रखिए। तो खैर यहाँ पे मैं पोछा लगा दे रही हूँ और पोछा बैठ के ही मैं लगाती हूँ, वैसे तो खड़े होके भी लगा लो अच्छा लग जाता है, जो लगाते हैं वो तो लगाते ही हैं, पर मुझे बैठ के ऐसा लगता है कि ज़्यादा अच्छा लग जाता है। और यहाँ पे बस मैं अपना पोछा लगा लूँगी फटाफट। पोछा लगाने के बाद मुझे धोने हैं वॉशरूम और टॉयलेट।
तो जी अब मुझे नहाना है और नहाने से पहले ही मैं वॉशरूम और टॉयलेट साफ़ करती हूँ। ये वीडियो मैं सिर्फ इसलिए शूट कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे ये कमेंट थे कि मैं बाथरूम वगैरह वॉश नहीं करती या कब करती हूँ, हमें नहीं दिखता। तो इसलिए मैं पोछा वगैरह लगा के सारा कुछ करने के बाद जाके मैं वॉशरूम धोती हूँ और फिर उसके बाद मैं साथ के साथ नहाती हूँ। तो ब-, मतलब ये होता है, पहले तो होता था ऐसा कि मैं पोछा लगाने से पहले वॉशरूम वगैरह साफ़ कर देती थी, फिर आप लोगों के ही ये कमेंट आए कि दी वॉशरूम वगैरह साफ़ करके आप बाहर पोछा मत लगाया करो, क्योंकि सारे में को ही फिर हो जाता है पोछे के साथ तो पूरे घर में ही घूमना। तो तब से फिर मैंने ये किया था कि मैं मतलब पहले पोछा साफ सफाई वगैरह सारा करती थी, उसके बाद मैं फिर बाद में नहाने से पहले बाथरूम और टॉयलेट धोती थी। और यही मेरा रीजन भी है एक बा-, बाद में नहाने का, क्योंकि सुबह को जब नहा लेते हैं सब पूजा वगैरह हो जाती है, इतनी चिंता नहीं रहती। तो बाद में मैं अपना ये सारा करने के बाद फिर आराम से नहाती धोती हूँ। फिर वही है कि मैं पहले सुबह को नहाऊँ, फिर उसके बाद सारी साफ सफाई करके दोबारा नहाऊँ धोऊँ, तो देखिए इतना तो अपने से नहीं होता। मैं अपना सारा काम निपटा के फिर मैं धोती हूँ। और ये वीडियो बनाना सिर्फ मैंने इसीलिए ही शूट किया ताकि मैं आप लोगों को बता सकूँ कि मैं कब और किस टाइम धोती हूँ, क्योंकि आजकल हर चीज़ के लिए एक प्रूफ देना ज़रूरी है। हालांकि इससे आगे मैं फिर कभी ये वाले वीडियो शेयर नहीं करूँगी। तो खैर अब मैं आ गई थी, उसके बाद नहा धो के और सफाई वगैरह की थी, और साफ़ करने के बाद घर खुला खुला सा अच्छा लग रहा था। और फिर नीचे से आंटी भी आई थी देखने के लिए, तो उनको भी अच्छा लगा देख के। आंटी इसलिए खुश रहती हैं, उनको लगता है कि चाहे जैसे भी हो घर साफ सुथरा रहता है, ये नहीं है कि कहीं से गंदा कर रखा है या कुछ भी। तो उसके बाद यहाँ पे मैं बांध रही हूँ अपने बाल। कोशिश करती हूँ कि बालों के लिए कुछ अलग कर सकूँ, लेकिन वही है कि मुझे बस यही एक दो चीज़ आती है, वही मैं अपने बालों के लिए कर लेती हूँ। या तो मांग निकाल के चोटी कर लेना, या आगे से थोड़े से बाल उठा के उनको पिन अप करके पीछे। और अब तो गर्मियाँ आ गई हैं, बाल जितने टाइट बंधे रहें उतना अच्छा है, गर्दन पे फिर बाल काटते हैं, तो इसीलिए मैं अब सोच रही थी कि मैं अपने बाल ना टाइटली ही बांधा करूँगी। वैसे मेरे से ज़्यादा टाइट बाल बंधते नहीं हैं, बाल खींचते हैं ना तो दर्द सा होने लगता है। तो खैर देखिए यहाँ पे बस अभी मैं अपना कर लूँगी श्रृंगार, जो भी मेरा श्रृंगार है, क्रीम वगैरह लगाना जो भी है नॉर्मल, वो मैं कर लूँगी।
तो जी खुद तैयार होने के बाद और अपना श्रृंगार करने के बाद यहाँ पे मैं अपने लड्डू गोपाल को नहला धुला रही हूँ, क्योंकि सुबह के टाइम थोड़ा सा लेट हो गए थे उठने में बच्चे भी, तो मैंने उनको बोल दिया था, मैंने कहा कोई बात नहीं तुम पूजा कर लो या मतलब नहा धो लो। हाँ पूजा भी पीयू के डैडी ही फिर करके गए थे, क्योंकि सुबह के टाइम मैं खुद ही उठने में लेट हो गई थी, मुझे अलार्म नहीं सुनाई दिया। तो फिर बच्चों को भेज के मैं कहा चलो मैं कर दूंगी, तो अपना नहाना धोना करके फिर मैंने अपने ठाकुर जी को नहलाया धुलाया है। और यहाँ पे देखिए मेरे दोनों ठाकुर जी बहुत अच्छे लग रहे हैं और ठाकुर जी की कृपा है कि सब कुछ ठीक है और उन्हीं की कृपा से सब काम हो रहे हैं, अच्छे हैं बुरे हैं, सही है गलत है, जीवन में जो भी है सब उन्हीं की कृपा से है। अपने से तो जितना बन पड़ता है उतना करते हैं, हम ये नहीं कहते कि भाई बिल्कुल धूप बत्ती अगरबत्ती लिए मैं सामने ही बैठी रहती हूँ, जितना अपने से होता है अपने मन से हो जाता है उतना मैं करती हूँ। और ये भी नहीं मेरे से होता कि भाई जैसे सभी अपने साथ ठाकुर जी को लेके जाते हैं, मैं अपने ठाकुर जी को नहीं लेके जाती कहीं भी। हाँ मुझे कहीं और वैसे बाहर जाना है, जैसे गांव में मैं जा रही हूँ तो मैं भले ही अपने साथ लेती जाऊँ, लेकिन अगर मैं वैसे कहीं जा रही हूँ, मान लीजिए आशू के यहाँ भी जा रही हूँ या फिर आ, कहीं और बाहर, तो मैं अपने ठाकुर जी को नहीं लेके जाती। तो जी देखिए मेरे ठाकुर जी हो गए हैं दोनों तैयार, और कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे दोनों ठाकुर जी मतलब पहन ओढ़ के बिल्कुल इतने सुंदर लगते हैं ना, हर कलर उनके ऊपर सूट करता है। कुछ एक ड्रेसेज है ऐसी जो मैं उनके लिए लेके आई थी, लेकिन उनके ऊपर वो खिली नहीं, फिर मैं उनको पहनाती नहीं हूँ। और जो पिछली वीडियो में मैंने पर्पल कलर की उनको ड्रेस पहनाई थी ना, वो कलर उनके ऊपर इतना सूट हुआ। मैंने पहली बार पर्पल कलर की ड्रेस कान्हा जी के लिए ली थी, और अब से पहले मैंने कभी कान्हा जी को पर्पल कलर की ड्रेस नहीं पहनाई थी। तो खैर देखिए कान्हा जी को बिठा दिया था मैंने, और उसके बाद यहाँ पे मैं उनके खाने के लिए संतरे ले रही थी, और जो एक दो फ्रूट केले वगैरह रखे ही रहते हैं मेरे पास, तो मैं फ्रूट वगैरह उनको दे देती हूँ। तो जो मैं खाना बनाती हूँ वो खाना मैं कान्हा जी को बहुत कम देती हूँ, ज़्यादातर मैं उन्हें फ्रूट वगैरह या चने मीठे दाने कुछ रखे रहते हैं ना घर में, तो मैं वही उनके लिए भोग के लिए रखती हूँ, वैसे नहीं देती, अपने वाला खाना नहीं देती मैं उन्हें। या अगर कुछ नहीं है तो फिर मतलब चीनी वगैरह रख देती हूँ उनके पास। तो मेरी कोशिश रहती है कि जो लहसुन वाला खाना है, जो हमारा खाना है, वो मैं उन्हें ना दूँ। पहले तो मैं दे देती थी, देखिए मैं हमेशा वो पहले मुझे जानकारी नहीं थी, क्योंकि जितने भी जिनको भी मैं जानती थी वो सब ये बोलते थे कि भाई अपने मन से दो, भगवान जी हैं, क्योंकि हम भी खुद खाते हैं तो खा पी के हम उनके पास ही जाते हैं, तो इस वजह से आप अपने मन से जो भी दो उनको वो देना दे दे दिया करो, जो बनाया करो, और वो खुद भी लोग सब देते ही हैं। पर बस जब आप लोगों के इतने कमेंट आते थे तो फिर मैंने भी सोचा कि चलिए जब चीज़ ना हो घर में तो एक अलग बात है, लेकिन जब है फ्रूट वगैरह है सारा कुछ, तो फिर मैं वही दे देती हूँ। मजबूरी एक अलग चीज़ है, पर जब है तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे काम ख़त्म करने के बाद मैंने पी है चाय और फिर मैंने किया था थोड़ा सा आराम। उसके बाद फिर आ गया था कृष्णा स्कूल से।
तो जी टाइम बज गए ढाई और कृष्णा आ गया था। और ये देखो इसके आते ही बस सबसे पहले यही फैला रहा ही फैलेगा इसका, है ना? क्या हो गया फिर? ना तो खेल रहा, बस इन्हें जब से गिरा ही रखे, इधर उधर घूम रहा, इनके चारों तरफ चक्कर से काटता हुआ। ये इतनी बड़ी बास्केट तो तुझे दे रखी है और डब्बे का क्या करे, इसी में डाल सारी, इसमें एक जगह रहे बेटे ये सारे, नहीं तो डब्बों में भर के रख देगा, फिर एक एक लिफाफे में भर के रखेगा सारे। सारों को इसमें डाल, चल खेल लिया, बहुत देर हो गई खेलते खेलते, दीदी अरबी आवेंगे थोड़ी देर में। तो जी खाने में सुबह मैंने बनाई थी अरबी, तो थोड़ी रखी है अरबी। और पीयू के डैडी तो अपना खाना लेते गए थे दुकान पे ही, पता नहीं मैं आएंगे या नहीं आएंगे। दही कह रहे थे, मैं पूछ भी रही थी, मैं कहा सब्जी बना दूँ कुछ और, मैं कहने लगे कि सब्जी तो रहने दे जो है भाई, मैं तो दही लेकर आऊँगा। तो दही क्योंकि कढ़ी नहीं है, कढ़ी कहाँ से आई? तो मैं कहने लगे कि मतलब पेट में उनके गर्मी सी, कह रहे थे कि मैं दही के साथ खाऊंगा, तो दही लेकर आएंगे शायद, तो पता नहीं अभी, अभी तो जब मैं आएंगे तभी रोटी सेकूंगी। अभी मैं तो बैठी थी कृष्णा के पास थोड़ी सी देर, तो मैं कपड़े रखे तय कर, करने रखे, तो मैं सोच रही मैं कहा इतना थोड़ा सा टाइम है और, तो तब तक मैं कपड़े तय कर देती हूँ। तो भाई ये सारे खिलौने इसके अंदर भर दे, मैं करूँ कपड़ों की तय।
तो जी यहाँ पे देखिए मैं करने लगी हूँ अब मूंगफली फ्राई। वो कृष्णा मांग रहा था कि मम्मा मूंगफली दे दो, तो फिर मैंने सोचा कि चलिए भून देती हूँ थोड़ी सी, मैं कान्हा जी को भी दे दूंगी और फिर बाद में कृष्णा ले लेगा। हम जैसे कुछ ऐसी चीज़ होती है तो वो पहले कान्हा जी को भोग लगा देते हैं उसका, फिर बाद में हम सब लोग खा लेते हैं उसको। तो यहाँ पे मैं मूंगफली ले रही थी, घी में मैं उनको फ्राई कर रही थी और अच्छी लगती हैं ये, थोड़ी सी ज़्यादा तो खाते नहीं है लेकिन दो दो चार चार सब ले लेते हैं अगर बनती है तो। रखी रहती है मेरे पास ये वाली चीज़ें, तो मैं भून देती हूँ कभी भी। अभी मखाने वगैरह ख़त्म हो रहे, नहीं तो मखाने भी दे देती हूँ मैं भून के उनको बच्चों को। तो यहाँ पे देखिए बस मैं इनको हल्का हल्का सा भून ले रही हूँ और भूनने के बाद फिर मैं इनमें नमक ऐड करूँ।
अभी गर्म है बेटे, ये
बादाम है इसमें,
एक ही है, वो बच गया होगा, इसके अंदर आ गया होगा। अभी गर्म हो रही, ठंडी होने दे इनको, ठीक है।
तो जी अब है ये शाम का टाइम और अपना दोपहर का सारा काम वाम ख़त्म करने के बाद, सारा कुछ करने के बाद मैं फिर आई थी कपड़ों पे। कहा तो मैंने दोपहर ही तय करने लग रही थी, फिर हो गई थी शाम। तो मैं कहा चलिए कोई बात नहीं। इधर पीहू मेरे पास बैठ गई है पढ़ने के लिए, मैं टीवी भी चला रही थी और वैसे पीहू का राइटिंग वर्क था तो मैंने कहा चल मेरे पास ही बैठ के कर लेगी, जब तक उनका रहता है अपना वो करती ही है जो भी स्कूल से उन्हें होमवर्क वगैरह मिलता है। और साथ ही साथ जैसे कई बार पहले तो मुझे नहीं पता होता था, कई बार बच्चे कर देते हैं चापलूसी सी कि नहीं मम्मा हमें नहीं कुछ भी होमवर्क मिला है ऐसे करके। लेकिन अब क्या होता है कि पीयू पीयू के स्कूल का एक इनका है कि सारा काम वो ऑनलाइन भेजते हैं, क्या स्कूल में कराया, पूरी एक वेबसाइट सी इन्होंने बनाई हुई है, उस पर ये हर चीज़ नोट करते हैं कि इन्होंने आज स्कूल में क्या एक्टिविटी कराई, क्या होमवर्क दिया है और क्या स्कूल में करवाया गया है। तो उससे हमें भी अप टू डेट रहने में मदद मिलती है। नहीं तो कई बार बच्चे कर देते हैं ना, ना करने के चक्कर में कि नहीं हमें नहीं पता, हमें नहीं पता क्या कराया या हमें कुछ नहीं दिया। तो यहाँ पे देखिए चली गई थी लाइट और अब ऐसा हो रहा है कि लाइट बार बार आ रही जा रही है, गर्मियाँ आ गई हैं और लोड पड़ता रहता है बिजली पे, तो लाइट बार बार आती जाती रहती है गर्मियों में। तो खैर देखिए यहाँ पे मैं कर रही थी तय और कृष्णा शायद अपने डैडी के साथ उधर गया हुआ था और रूही दूसरे रूम में लग रही थी। रूही अपना जो काम है वो अकेले बैठ के करती है, पीहू हमारी सबके मतलब मेरे पास बैठेगी या कैसे करके तब करती है। वो टीवी भी देख रही है और अपना काम भी कर रही है, उसका वैसा काम नहीं था, मतलब थोड़ा सा मतलब बैठी थी मेरे पास ही। मैं कहा चलो, वो काफ़ी देर से बैठी थी तो मैं कहा चल कोई नहीं, देख रही है तो देख लेने दो, थोड़ा सा मतलब बैठे बैठे भी बच्चा बोर ही हो जाता है। तो खैर देखिए यहाँ पे अब सारे कपड़े मैंने कर दिए हैं तय, और तय करने के बाद मैं इनको रख दूंगी इनके यथास्थान पे। तो बस इस वीडियो को रोकती हुई यहीं पे, कैसी लगी ज़रूर बताइए, अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, बाय बाय। आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिए, खुश रहिए।